केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कल पटना पहुंचे थे। इस दौरान बीजेपी की जो तैयारियां है बड़े ही धूमधाम से की गई थी। पूरा पटना होर्डिंग पोस्टरों से पटा हुआ था। हर तरफ बीजेपी ही बीजेपी छाई हुई थी। आपको बता दें कि पटना की जो सड़कें हैं वो बंद थी सुबह से ही, क्योंकि गृह मंत्री अमित शाह कल पटना भ्रमण पर आए थे। इस दौरान सुरक्षा व्यवस्था की बात करें तो सुरक्षा का भी चाक चौबंद व्यवस्था प्रशासन की तरफ से किया गया था। केंद्रीय गृह मंत्री कल पटना भ्रमण पर आए। इस दौरान कुछ ऐसा देखने को मिला जिसे देख आप भी चौंक जाएंगे। आपको बता दें कि कई जगहों पर उनके पार्टी के मंत्री और जो सुरक्षाकर्मी थे वो तैनात थे। इस दौरान सुरक्षाकर्मी और नेता धक्का मुक्की भी खाते हुए नजर आए, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है। आप अपने स्क्रीन पर यह वीडियो देख सकते हैं कि किस तरह से सांसद रामकृपाल यादव अमित शाह जो कि केंद्रीय गृह मंत्री हैं वो उनके नजदीक जाने की कोशिश कर रहे हैं और जो सुरक्षाकर्मी हैं उन्हें धक्का देकर हटा दे रहा है। इसका वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के काफिले में जब केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय और सांसद रामकृपाल यादव उनके नजदीक जाने का प्रयास करने लगे तो सुरक्षाकर्मी उन्हें सुरक्षा घेरा से बाहर निकाल दिया। वहां उपस्थित लोगों ने इसका वीडियो बना लिया जो अब सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। बताते चले कि गृह मंत्री अमित शाह पटना भ्रमण पर थे। इस दौरान अमित शाह के नजदीक आने के लिए राजनेताओं की होड़ मची हुई थी। उनके काफिले के साथ कई राजनेता की गाड़ी भी साथ थी। इस बीच एक जगह पर ऐसा भी देखने को मिला जहां गृह मंत्री के नजदीक पहुंचने के लिए सांसद रामकृपाल यादव और गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय प्रयास करने लगे तो सुरक्षाकर्मी में लगे सुरक्षा गार्डों ने इन दोनों को गृह मंत्री के नजदीक सटने नहीं दिया, धक्का देकर सुरक्षा घेरा से बाहर कर दिया। यह वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि कल गृह मंत्री अमित शाह बिहार दौरे पर आए थे। इस दौरान उनका भव्य स्वागत पटना में किया गया। इस दौरान गृह मंत्री अमित शाह ने अपने संबोधन में कहा कि आदिवासी, दलित और पिछड़ा समुदाय भाजपा के एजेंडों में सर्वोपरि है। पार्टी और सरकार गांव, गरीब, किसान, दलित और शोषितों के लिए लगातार काम कर रही है। नरेंद्र मोदी की सरकार में यह संभव हुआ है कि पहली बार कोई आदिवासी महिला राष्ट्रपति के सर्वोच्च संवैधानिक पद पर पहुंची है। उससे पहले दलित समुदाय से आने वाले रामनाथ कोविंद पाँच साल तक राष्ट्रपति रहे। उन्होंने कहा कि अब तक की केंद्र सरकार के मुकाबले पहली बार मोदी कैबिनेट में आदिवासी, दलित और पिछड़ा समुदाय तथा ग्रामीण पृष्ठभूमि से आने वाले लोग अधिक मंत्री बने हैं। आपको बता दें कि अब अमित शाह कल पटना आए थे। इस दौरान अजीबोगरीब जो तस्वीर है वो देखने को मिले। नित्यानंद राय और रामकृपाल यादव धक्का खाते हुए भी दिखाई दिए। Bureau report, live Bihar.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।